आप सभी को मेरा अपर नाम हर्बल रेमिडी इन नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है साथ हो आज बड़ी इलायची की चर्चा करेंगे इसके अंदर नीचे पाए जाने वाले राइजोम के माजम से इसका प्रोपेगेशन किया जाता है हाइली मैडिसनल प्लांट है कफ और वात डिसोडर्स के लिए वीटेटिड कफा और वाता डिसोडर्स को दूर करने के लिए आप इसके पत्रक इसके फूल और इससे आने वाली जो फ्रूट होती है जिसको आप बड़ी इलायची कहते हैं उसका उपयोग कर सकते हैं बड़ी इसके बीज एक्स्टर्ट करके पाउडर बना लीजे और उसको फिर सहथ के साथ दिन में दो से तीन बार अगर आप सेवन कराते हैं तो ब्रॉंकाइटिस की अस्थमा की और रेस्परेशन या स्वांस लेने में अगर समस्चा हो रही हो बच्चा बूड़ा जवान किसी भी एज का वक्ति हो इसको ले सकता है पूरी तरह से ये सेफ है वात के कारण काई बार शरीर में दर्द होता है और उसके समस्चा के लिए निराकरण के लिए इसी तरह से आप उसका भी सेवन कर सकते हैं दिखने में यह सुंदर फूल जो आपको दिख रहे हैं इनका आप है दस से पंद्रह एमल जब आप इसका सेवन करेंगे तो यह कपैसिटी को बढ़ाएगा बलड कोलेस्ट्रोल को कम करेगा और हाइपटेंशन की अगर समश्या हो उसको भी दूर करता है इनफलोरेसंस क्योंकि हर मोसम में नहीं आते हैं तो इसके एक पत्र का इनफ्यूजन बनाकर आप सेवन भी कर सकते हैं आप फूलों की जगह इसके पत्र का इनफ्यूजन भी अगर लेंगे तो इन में भी वही ओस्दियगुन होते हैं यह डायरिया और डिसेंट्री की समश्या को दूर करता है गर्बियों के समय होने वाले हैड़क जिसको सरका दर्द कहते हैं इसको दूर करता है अगर नियूरो मस्कुलर कम्प्लिकेशन नसों में या मासपेश्यों में दर्द है तो इसके पत्र का पेस्ट बनाकर फुल्टिस बनाकर बांदेना चाहिए नसों के दर्द को और मासप कि वात को बढ़ा सकते हैं तो ऐसे पद्धारतों को बनाने के लिए जैसे कि आप छोला राजमा कड़ी इस तरह कि अगर घर में बना रहे हैं तो आप जरूर बड़ी इलाइची का उप्योग कीजिए ताकि ये वात को रेमेडियेट कर दे और दूर कर दे और आप इसको सा अपच को दूर करने के लिए गेस्ट्रिक फायर को बढ़ाने के लिए आप बड़ी इलाइची का डिकॉक्षन बनाकर सेवन कीजिए आप सकता अनुसार उसमें सहदाप मिला लीजे बहुत अच्छा ये कारे करते हुए आपकी भूग को बढ़ाएगा लीवर को डिटोक्स संधिवाथ बुखार इन सब को दूर करने के लिए भी पर सकते हैं और इसी टूबर के माध्यम से इसका प्रोपेगेशन किया जाता है मित्रो कितने सुंदर आप फ्लावर्स देख रहे हैं और अगर आपको गार्डनिंग का सौक है अगर आप गार्डनर लवर हैं तो आप अपने गार्डन में लगाई है और अगर इसको आप बड़े गंलो में भी रहाँ सकते हैं सुंदर इसके फ्लावर्स बहन Не ही और साथ ही आपका स्वास्ते का संवर्दन भी इस प्रकार से आप इसको जैनिक जीवन नोप योग में मित्रों भले ही आपके छेत्र में इस पे फ्रूट्स ना आए लेकिन वेजिटेटिव ग्रोथ तो पुर्फ्यूज होई जाती है समस्त भारत में इसको आसानी से लगा आते हैं उसके लिए आप वर्मोनल ट्रीट्मेंट वगरा दे सकते हैं वह एक अलग विधी होती है लेकिन चर्चा कभी सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर उस्जेगुण को उपयोग करने के लिए आप बड़ी इलायची को कैसे अपने दैनिक जीवन में उपयोग में ल कल मिलेंगे एक नई प्लांट के साथ तब तक लिए आप सभी का धन्यमाद पर नाम नमस्कार